प्यारवचों आपका महामाय क्लाशेस में स्वागत है आज हम लोग पढ़ेंगे प्रस्पनावली 11.1 रचना है ठीक है जिसमें पहला प्रसंदिया गया है कि 7.6 cm लंबा एक रेखाखन कीचिए और इसे 5 संबंदे 8 के अनुपात में विखाजित कीचिए तो देखें इसमें रचना भी करना है और बनाना भी है मलब की रचना लिखना भी है तो और यह एक चीज़ सबसे बड़ी बात यह बोड की परिच्छा के दिससे बहुत है इस प्रस्णावली से बहुत सब्सक्राइब पूछे जाते हैं और 100% एक प्रस्णों फिक्स रहाता है इसलिए आप र इस स्केल में क्या दिया होता है इंच दिया गया होता है तो इस स्केल से हम लोग खीचेंगे पहले 7.6 cm लंभी एक रेखा ठीक है तो यहां से दिखेंगे 7.6 यह जीरो से लेके चलेंगे 7.6 यह रेखा हो गई अब इस रेखा के दिखेंगे इसका नाम रखेंगे A और B इस किछना और इसके बाद दूसरा प्रमुक कारे होता है कि इस पर यह बिंदू पर चाहे बीव सिरे पर दोनों सिरे से एक दोनों सिरों के में से किसी एक पर नियून कड़ ना करेंगे तो नियून कोड़ आपका 30-60 कुछ भी हो सकता है तो पहले एक नियून कोड़ बालो तो यहां नियून कोड़ के लिए 60 उनका कड़ बनाते हैं कितना इसको गया साथ अब इसे स्केल से मिलाकर एक्स रिखा किछेंगे जिसका नाम के अब इसे क्या करेंगे जितना कहा गया है पांच संबंदे आठ तो इसे मतलब पांच प्लस आठ बराबर तेरह भागों विवाजित करेंगे इस रिखा को एक्स रिखा को तेरह भागों विवाजित करेंगे जो कुछ इसतर रिखा होगा द्यास दिखेगा तेरह भागों विष्ट करना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, और तेरह जब तेरह भागों विवाजित होगया ते इसका नाम रखेंगे अब इससे तेरह भागों बाट लिया गया अब तेरह भागों बाटने के बाद क्या करेंगे जो ए तेरह दिया गया है उसे बी से मिला लेंगे उसे बी से मिला लेंगे dotted line से कुछ है इस प्रकार से क्या करेंगे dotted line से बिंदू बी से मिला लेंगे अब बिंदू बी से मिलाने के बाद जो ए फाइफ होगा वहां से ए भी रेखा पर यक्स देखे यक्स और बी से यक्स भी जो रेखा बनी इस रेखा के समांतर बिंदू ए फाइफ से रेखा बनाने होगे क्या करेंगे यहां क्या करेंगे यह प्रकार रखेंगे और एक चाप कर रेंगे ठीक उसी तरह سے ओरूब यहां कि दुरु ना सब लेंगे यही है और लाकर के यहां से यहां कोड़ काटा है वो ऐसे कट कर लेंगे अब कट करने के बाद A5 से मिलाकर एक रिखा कीचेंगे जो की A B को बिंदू C पर काटता है तो देखे यही अब A C और B C वह रिखा खंड होंगे जो पांस समद्धे आठ की रुपिन विवाजित हो चुके हैं तो ठीक इसी तरह से आप सभी रिखनाओ को कर सकते हैं ठीक है और सीख सकते हैं और और रिखनाओ को लिखने के लिए किया करेंगे सबसे पहरी रिखनाओ जो सबसे पहरin में लिखेंगे जो जो चीजें हम लोग किए यसका वो लिखते चलेंगे जैसे लिखेंगे एक किरण एक किरण खीचते हैं जो एवी के साथ नियून कौन बनाए किरण एक को तेरह भागों में विभाजित करते हैं और जो तीसरा है सबसे इंपॉर्टेंट है कि सबसे पर करेंगे ए थर्टिन को लगकी ए थर्टिन को क्या करेंगे बी से मिलाते हैं और चौता है ए फाइव बिंदू से ए थर्टिन बी के समांतर रेखा खिचते हैं पाचवा जो रेखा ए बी को बिंदू सी पर सी पर पाट समन्दे आठ के अनुपात में विभाजित करती हैं आप लोगों को यह चीजे अच्छी लगी होंगी हम लोग तो यही आसा करते हैं लेकिन और आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आपसे इस चैनल को सस्क्राइब करें और अधिक साधिक अपने दोस्तों तक सेयर करें क्योंकि आज प्रस्ट नमबर एक बताया गया है इसी तरह लगाता हम एक एक दिन करके धीर धीर आपको सभी वीडियों प्रवाइड करा देंगे और रिचनाव के अध्याय से सभी प्रचनाव को हम करवा जाएगा हमारे दोरह करवा जाएगा ठीक है ताप भाई आप लोग चैनल को सस्क्राइब जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियों में